Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Friends, आज हम बनाएँगे गुड़ और आटे से बनने वाली बर्फ़ी। ये बर्फ़ी बहुत ही स्वादिष्ट बनकर तैयार होती है। winter special बर्फ़ी की रेसिपी को स्टार्ट कर लेते हैं। ये गुजरात की फ़ेमस मिठाई है। हम इसे कई जगह पर पापड़ी भी बोलते हैं। तो आइए फ्रेंड्स, बिना देर किए रेसिपी को स्टार्ट कर लेते हैं। बर्फ़ी बनाने के लिए यहाँ पर सबसे पहले हमने गैस पर एक कढ़ाई ली है, गैस ऑन कर लेंगे। अभी मैं कढ़ाई में डालूँगी 1 cup मेल्टेड Desi ghee. घी को हमें हल्का सा गर्म कर लेना है। तो देखिए घी गर्म हो गया है। अभी मैं गैस के फ्लेम को लो करूँगी और इसमें डालूँगी 2 cup गेहूँ का आटा। आटे को मैंने पहले से ही छान लिया है। आटे को घी के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमें आटे को लगातार चलाते हुए अच्छे से भून लेना है जब तक कि ये ब्राउन कलर का ना हो जाए या तो फिर जब तक आटा घी रिलीज़ करना स्टार्ट ना कर दे। जैसे ही आटा भुन जाएगा आपको पता चल जाएगा, क्योंकि जब आटा भुन जाता है तो उसमें से बहुत ही अच्छी खुशबू आना स्टार्ट हो जाती है। मैं इसे लो फ्लेम पर लगातार चलाते हुए अच्छे से भून लूँगी। बीच-बीच में मैं फ्लेम को मीडियम करूँगी। आटे को भूनते समय आपको गैस का फ्लेम लो टू मीडियम ही रखना है। आप फ्लेम को हाई ना करें। अगर आप हाई फ्लेम पर आटे को भूनेंगे तो आटा अच्छे से भूनकर तैयार नहीं होगा, जिस वजह से गुड़ आटे की बर्फ़ी अच्छी बनकर तैयार नहीं होगी। हमें इसे लो मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए अच्छे से भून लेना है। आप देख सकते हैं आटे ने घी को रिलीज़ करना स्टार्ट कर दिया है और आटे का कलर भी चेंज हो गया है। देखिए हमारा आटा अच्छे से भुनकर तैयार हो गया है, इसमें अच्छी खुशबू आना स्टार्ट हो गई है। इस स्टेज पर मैं गैस के फ्लेम को बंद करूँगी और इसे चलाती जाऊँगी ताकि ये नीचे से जले ना। देखिए मैंने गैस के फ्लेम को बंद किया हुआ है। अभी मैं इसे करीब 1 से 2 मिनट ऐसे ही चलाती जाऊँगी, क्योंकि जब हम इसमें मीठा ऐड करेंगे तो उसके लिए हमें इसे थोड़ा सा ठंडा कर लेना है। ज़्यादा गर्म आटे में हम गुड़ को नहीं डालेंगे।
मैंने आटे को हल्का सा ठंडा कर लिया है। अभी मैं इसमें डालूँगी गुड़। यहाँ पर मैंने 1 cup गुड़ लिया है। इसको मैंने कद्दूकस के साथ कद्दूकस कर लिया है। आप चाहें तो इसे अच्छे से छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़कर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए, अभी भी मैंने गैस के फ्लेम को ऑफ रखा हुआ है। हम आटे को गुड़ के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे। जब तक गुड़ आटे में अच्छे से मिक्स नहीं हो जाता तब तक हम इसे ऐसे ही चलाते जाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, गुड़ आटे में अच्छे से मिक्स हो गया है। ये जमने की कंसिस्टेंसी पर आ गया है। इसे जमाने के लिए मैंने एक प्लेट को घी के साथ पहले से ही ग्रीस कर लिया था। अभी मैं मिक्सचर को प्लेट में डाल दूंगी। मिक्सचर को प्लेट में अच्छे से सेट कर लेंगे। अच्छे से दबाते हुए हमें इसे सेट कर लेना है। देखिए, मैंने मिक्सचर को अच्छे से सेट कर लिया है। इसी टाइम पर मैं इसमें कट लगाऊंगी। अगर आपको लगे कि आपका मिक्सचर ज़्यादा ही ड्राई हो गया है, जिस वजह से आप उसे अच्छे से सेट नहीं कर पा रहे, तो आप मिक्सचर के ऊपर दूध के छींटे डालकर उसे अच्छे से सेट कर सकते हैं। इससे आपका मिक्सचर अच्छे से सेट हो जाएगा। जैसे आपका मिक्सचर अच्छे से सेट हो जाए उसके बाद ही आप इसमें कट लगा लें। तो देखिए, मैंने इसमें अच्छे से कट लगा लिए हैं। अभी मैं इसे ठंडा होने के लिए रेस्ट पर छोड़ दूंगी। जैसे ही अच्छे से ठंडा हो जाएगा उसके बाद हम इसके पीसेस अलग करेंगे। तो देखिए, इसको मैंने अच्छे से ठंडा कर लिया है। इसे ठंडा होने में करीब 10 से 15 मिनट का समय लगा है। सभी पीसेज हम ऐसे ही निकाल लेंगे। इसके पीसेज आसानी से अलग हो जाते हैं। ये बर्फ़ी खाने में बहुत ही टेस्टी होने के साथ-साथ हेल्दी भी होती है। इसे आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। ट्राई करने के बाद आपकी बर्फ़ी कैसी बनती है मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मुझे आपकी कीमती फीडबैक का इंतज़ार रहेगा। आप इसे बनाते समय ध्यान रखें कि आटे को लो टू मीडियम फ्लेम पर ही आप भूनें। जैसे आपका आटा भुन जाएगा उसके बाद आप इसमें गुड़ डाल दें। गुड़ अच्छे से मिक्स होने के बाद आप इसे जमने के लिए डाल दें। अगर आप ऐसे ऐसे बनाएँगे तो आपकी बर्फ़ी भी बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होगी।
अभी मैं इसे एक प्लेट में निकाल लेती हूँ। फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी बर्फ़ी बनकर तैयार होती है। आप इसे एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। ट्राई करने के बाद आपकी बर्फ़ी कैसी बनती है मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए। मुझे आपकी कीमती फीडबैक का इंतज़ार रहेगा। बर्फ़ी बनकर तैयार हो गई है। एक बर्फ़ी मैं आपको तोड़कर दिखा देती हूँ। ये देखिए कितनी सॉफ्ट बर्फ़ी हमारी बनकर तैयार हुई है। आप इसे बनाइए, खाइए और इन्जॉय कीजिए। मैं आपसे जल्द ही मिलती हूँ एक और नई रेसिपी के साथ। आज की रेसिपी देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.